वेलकम बैक टू दर चैनल आज की वीडियो में पढ़ने वाला है एंड्रोइट की टूटर चैप्टर फाइब के बारे में इसमें हम पढ़ने वाल एक्टिविटी लाइफ साइकल एक बहुत ही इंपॉर्टन टॉपिक है और इसके 100% चांसे एक्जाम में आने के तो इस ताकि आपको आने वाली इंजिनियरिंग और डिप्लोमा से लिटेर सारी वीडियो स्टाइम मिलते रहा करें चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम समझते हैं अक्टिविटी क्या होती है देखो यार मैं बहुत सिंपल में आपको बताता हूँ आप लोग को आप पर उसकी कॉंटेक्ट इन्फरमेशन होते हैं अगर आप वेबसाइट की टर्म में बात करो तो उसको हम बोलते हैं पेज और सेम चीज अगर आप एंडुड अप्लिकेशन में बात करो तो हम उसको बोलते हैं एक्टिविटी एक सिंगल स्क्रीन है जहां पर हम अपने को डालते हैं अगर आपको एक्टिविटी में इसमास लिटी कोशिंड आते हैं सबसे पहले यह क्तिविटी देफिनिशन लिख सकते एक फिर उसके बाद यह लिको कि वेबसाइट में वेब साट से आप ऑप एक डाराम बना सकता है आप नौनल वेबसाइट की पीज से बना तो उसका चाट बोक्स खुलता है उसका चाट कॉन्वासेशन को फिर इसको एक बहुत इंप्वाट ब्रॉट्टि टॉपिक है अक्टिविटी लाइफ साइकल सबसे पहले हम यह समझते हैं साइकल मतलब होती है जो चीज़ें आपने स्टार्ट किया उसको आप खतम करोगे मतलब जो चीज जहां से स्टार्ट हुई है वहीँ पर खतम होगे हूं वहीं पर आके खतम होगे इसको हम भोलते है life cycle, यहां पर पढ़ने होडा activity life cycle मतलब activity start कैसे होती है और end कैसे होती है जब हम एक activity को बनाते हैं और activity जब खतम करते हैं तो उसके बीच में कितने सारे states होते हैं कितने सारे phases होते हैं हम उसको देखेंगे तो मैं zoom करता हूँ picture थोड़ी सी blur है और सबसे पहले हम मैं आपको डायगराम थोड़ी सी डायगराम बढ़ी है तो आप कैसा लगड़ा हो कि याद करने में बहुत मुश्किल है बट मैं आपको बताता हूँ सबसे इजी तरीका एक से डायगराम को याद करने का ठीक है आपको इस प्रीच में activity running ग्रीन क्लड़की activity running है उसके ऊपर एक पार्ट है उसके नीचे एक पार्ट है आप क्या करो यहां से स्क्रीन को डिवाइड कर लो ठीक है आप अपने नोट बुक जहां पर भी डागराम बना रहे हो वहां पर activity running से एक लाइन ड्रॉ कर लो और उपर को फॉस्ट पार्ट असाइन करो नीचे को बता है activity life cycle क्या होती है जो चीज़ हमने स्टार्ट की सको खतम करेंगे तो हमने यहां पर activity launch किया है मतलब हमने अक्टिविटी स्टार्ट करें तो आप नीचे आओ एक्टिविटी शट्डाउन लांच का सिधा अपोजिट शट्डाउन फिर हमने यहां पर activity create किये यहां पर हमने लास्ट में डिस्ट्रॉई किया है फिर हमने अक्टिविटी स्टार्ट किये फिर हमने यहां पर activity stop करा है फिर हमने अक्टिविटी रेज्यूम किये फिर हमने अक्टिविटी पॉज किये मतलब आप यहां पर देख रहे हो कि अगर आप पैटर्न एक बहुत ही सिंपल है जहां पर opposite चीज़े हो रही है जैसे आपने start किया तो आप उसको stop करोगे आपने create कि आप इसको destroy करोगे आपने resume कि आप उसको pause करोगे यह याद रखने का बहुत ही simple टेकनिक है और यह question hundred percent आने वाली में चे मांक्स के लिए यहां पर चार मांक्स के लिए तो आप इस question को अच्छे से prepare करो ताकि आपकी चार मांक्स या पर चूटके ना जाए तो यही थी activity life cycle हमारी यहां पर मैं आपको सबसे पहले बतातों सबसे पहले activity launch होती है दिन हम activity create करते हैं then start करते हैं then resume करते है activity run होती है दिन अगर हम pause करते हैं लाइक अगर हम यह second phase है चाहां पर आक्टिविटी में तो पहली वाली activity pause हो जाती है और उसके बादे stop करते दिस्ट्रॉय करते है तो आप देख रहे हैं पर pause से एक lines आ रही है resume पर आप कोई example बताता हूं आप कुछ भी चीज़ को pause करते हो तो वह चीज़े resume होती ही जैसे आप Google कुछ चीज़े download करते हो अगर आपने बीच में pause किया तो वहां पर उस tab का नाम चेंज़ के resume पर आ जाता है कि आप tap here to resume the file same way process यहां पर भी तो यह थी activity life cycle की डियाग्राम वहां नेक्स आथ आथ अक्टिविटी life cycle methods बहुत simple method जो आपने डाइग्राम में पढ़ा है वही same methods जैसे सबसे पहले on create method on create का का मतलब क्या होता है यहां पर आपको नाम से मतलब समझ में आ जाएक और exam में लिख सकते हो on create का मतलब क्या होता है कि आप में activity create करें री स्टार्ट करें मतलब फिर सब्सक्राइब करें सिंपल एक्जांपल बताता हूं आपको आप सब्सक्राइब चला रहे हो आपने एक वीडियो खोल के रखिए आप वीडियो देख रहे हो आपके साथ किसी का मेसेज आया वाट्सप पे आपने यूट्यूब क इस वीडियो आपके स्टार्ट नहीं होगी फिर हम आते हैं ऑन पर लाइक करने के लिए प्लाइब वार्ट से ही समझ मांतया है आपको पॉस पार्स करने के लिए अनों स्टॉप जब में अपक बाशकंटे करते हैं कि आपकी पूरी function हो जाती हमने चैट हम किसी चैट कर रह पर आपने आपधिविटी किल कर दी एक्टिविटी वह पर से स्टार्ट नहीं हो सकती जैसे की simple example अपको चीजे download गर गूगल प्ले स्टोर से कहीं से भी आपका चीज़े अगर आपने download पर आधी पर छोड़ दी तो आपने pause करा तो आपके यहां पर आपको एक्टिविटी डिस्ट्रॉय हो जाता है तो आप जितने भी आपको मेधर ने बता है उन सब के एक्जामपल डालो और अच्छे माउस मिल जाएंगा और यह कोशन को अच्छे से प्रिपेर करो तापकि आपको सब्सक्राइब करो ताकि आपको आने वाली जितनी भी वीडियो मिलते रहा करें और एंच्छे सारे कॉंटेंस इंपॉर्टन टॉपिक्स की वीडियो मिलते रहा करें थैंक्यू सो मच फर वचिन दिस वीडियो